L E D bulb manufacturing का काम है, किस तरीके से उसको स्केल किया जा सकता है, अपनी खुद की मैन्युफैक्चरिंग है इनकी। तो किसी ने हमसे एक क्वेश्चन पूछा है, देखिए सिंपल सी बात, एक नई चीज़ शुरू हो रखी है लॉकडाउन से ही, उसको कहते हैं हम D to C, direct to customer. D to C पे ध्यान दो, मतलब मत कोशिश करो डिस्ट्रीब्यूटर डिस्ट्रीब्यूटर की कोशिश करो, मैं ये नहीं कह रहा कि उनकी कोशिश ना करो, वहाँ से आपको एक अच्छी इनकम आएगी, स्टेडी इनकम आएगी, उनको भी कोशिश करो, पर एक डी टू सी भी ट्राई करने की कोशिश करो। ब्रांडिंग ब्रांडिंग के ऊपर काम करो, मैन्युफैक्चरिंग आपकी है तो पैकेजिंग अच्छी रखो, जो आपकी मैन्युफैक्चरिंग की क्वालिटी है उसको एकदम टॉप लेवल रखो, और उसके बाद अपनी वेबसाइट टॉप लेवल बनाओ, वहाँ पे अपना प्रोडक्ट दिखाओ, कंटेंट मार्केटिंग करो, मार्केट के अंदर लोगों को दिखाओ कि भाई देखो कितने अच्छे ब्रांड है। बस तो लोगों के दिमाग में आप घुस जाना चाहिए हो कि भाई अगर किसी को कुछ करना है तो भाई ये वाली चीज़ है। अमेजोन पे अवेलेबल हो जाओ, अमेजोन पे वहाँ पे अवेलेबल हो जाओ। और मैं सभी लोगों से अपील करूँगा, एक छोटी सी अपील है जो भी लोग वीडियो को देखते हैं, यार देखो सिंपल से बात, अमेजोन से अगर आप किसी का प्रोडक्ट लेते हो ना तो एक बार उनकी वेबसाइट भी सर्च मार के देख लिया करो, अगर उनकी वेबसाइट ई कॉमर्स है ना तो वहाँ से ले लिया करो, उनको सपोर्ट मिलेगा। अमेजोन को उनको दस पंद्रह बीस परसेंट देना पड़ता है, अगर आप उनकी वेबसाइट से लोगे तो दस पंद्रह बीस परसेंट बच जाएगा, और हो सकता है कि आपको पाँच दस परसेंट का डिस्काउंट भी दे दे। एक हैक बताता हूँ, जो लोग बेच रहे होते हैं, अगर आपको सामान लेना है, उनके सेलर का नाम होता है, उसको गूगल पे सर्च मारो, उनको डायरेक्टली कॉल करो और उनको कहो कि भाई मैंने आप अमेजोन पे देखा था, मैं आपसे डायरेक्टली लेना चाहता हूँ, कुछ कम डिस्काउंट, मुझे कुछ डिस्काउंट पे रेट पे दे दो, वो दे देगा। अगर बल्क ऑर्डर होगा तो पक्का दे देगा, या फिर कोई महंगी आइटम होगी तो दे देगा। मैंने अपनी आई मैक की रैम इसी तरीके से ली थी, तो अमेजोन पे मुझे शायद छत्तीस सैंतीस हज़ार रुपये की पड़ रही थी और मैंने ली थी अट्ठाईस हज़ार रुपये की, अट्ठाईस या तीस हज़ार रुपये की। तो इतना फ़र्क पड़ सकता है अगर आप थोड़ा सा ध्यान देते हो तो। इससे क्या होता है, सेलर का भी फ़ायदा होता है यार, उसको भी दिखता है कि मेरी वेबसाइट पर ट्रैफिक आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग ब्लाइंडली रिलाई करते हैं अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे। पर प्लीज़ जो सेलर होता है एक बार चेक जरूर कर लिया करो अगर आपको ज़्यादा ऑर्डर करना है तो। अगर आपको छोटा मोटा ऑर्डर करना है, एक बल्ब ऑर्डर करना है, एक कुछ करना है, एक कुछ करना है, तो कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर आप कुछ बल्क में ऑर्डर करना चाहते हो तो प्लीज़ एक बार सेलर ज़रूर ट्राई किया करो, अपनी आदत बना दो, क्योंकि अमेजोन बाहर की कंपनी है, वो सारा प्रॉफिट बाहर लेके जाने वाली है, मतलब इंडिया में भी लगाएगी पर वो बाहर की कंपनी है। यहाँ पे आपका सेलर इंडिया का बंदा है, उसको सपोर्ट करो, क्योंकि इंडिया में डी टू सी का भी कल्चर उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाया है, क्योंकि लोग रिलाई नहीं करते नई साइट के ऊपर, लोगों को अमेजोन फ्लिपकार्ट पे ही ज़्यादा भरोसा हो रहा है। तो मैं प्लीज़ सबसे अपील करता हूँ कि बाकी साइटों के ऊपर भी आप ट्राई करो, कैश ऑन डिलीवरी वालों पे करो, चाहे जहाँ पे पेमेंट गेटवे वाला सीन ना हो कि वो कहे कि भाई पेमेंट दो, पेमेंट देनी है दे दो। अगर आप दूसरी तीसरी बार ट्राई कर रहे हो, स्टार्टिंग में अगर कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन है तो कैश ऑन डिलीवरी में मंगाओ, पर ज़रूर ट्राई करो डी टू सी वाले को।